Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं कि आप अपने रेंडर से नॉइस को कैसे हटा सकते हैं। बहुत सारे तरीके हम यूज करते हैं नॉइस को हटाने के लिए, बट आज एक ऐसा तरीका यूज करेंगे कि एक ही क्लिक से आपकी सारी नॉइस वहां से हट जाएगी और आपका रेंडर बिल्कुल क्लीन हो जाएगा। उसे बोलते हैं डी नॉइजर, ठीक है। उसको हम आज यूज करना सिखाएंगे। बट स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिसमें मैं आपको इससे रिलेटेड ट्रिक्स, ट्रिप्स की रिलेटेड आपकी वीडियोस में लेके आता रहता हूँ। 3ds Max से, स्केचअप, गूगल, वीरे, इन सबसे रिलेटेड वीडियोस में लेके आते रहता हूँ। आप मेरे चैनल पे जाके उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन प्रेस कर सकते हैं, और ताकि आपको अप, अपकमिंग वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और अगर आपने मेरी ऐप डाउनलोड नहीं किया है तो Deepak verma के नाम से एंड्रॉइड ऐप है, और app institute, my institute app download कर सकते हैं। अगर आपके पास आईफोन है तो उसके अंदर ODIMM मेरा ऑर्गेनाइजेशन कोड है जिसको आप यूज कर सकते हैं। अपकमिंग कोर्स जो 2 तारीख से स्टार्ट होने वाले हैं, एक है आपका AutoCAD 3ds Max VRay जो 2 तारीख से स्टार्ट होने वाला है, 2 तारीख से ही ऑटोकैड प्लस रेविट स्टार्ट होने वाला है, और 6 से diploma in interior designing batch 6 start होने वाला है। तो जाके इनको जल्दी से देखें और ज्वाइन कर सकते हैं। लास्ट टाइम है ज्वाइन करने का, तो आप जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों होता है क्या है, मान लो मैं अब एक छोटा सा सीन क्रिएट करता हूँ। सीन के लिए मान लो मैंने क्या किया, वीरे प्लेन ले लेता हूँ, एक नॉर्मल सा सीन क्रिएट करता हूँ, और एक मैं ले लेता हूँ यहाँ पे नॉर्मल सा टी पोर्ट। ये मान लो मैंने एक टी पोर्ट लिया, टी पोर्ट पे जाके मैं टी पोर्ट के सेगमेंट थोड़ा बढ़ा देता हूँ, थोड़ी टी पोर्ट मेरे स्मूथ आए, ठीक है। मटेरियल पे जाता हूँ, एक मटेरियल लगा देता हूँ मैं टी पोर्ट पे और एक मटेरियल लगा देता हूँ मैं वीरे प्लेन पे। वीरे प्लेन के मटेरियल को हम अपनी मर्जी से थोड़ा सा ग्रेइश टाइप कर लेते हैं यहाँ पे, और ये मेरा इस टाइप का यहाँ पे मटेरियल लगा है। ज्यादा मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। एक कैमरा लगा लेते हैं ताकि मेरा व्यू वहां पे दिखाई दे। वीरे, वीरे फिजिकल कैमरा, और एक मान लो मैंने कैमरा लगाया, सी प्रेस किया, कैमरे व्यू को मैं यहाँ से ऑर्बिट करके सेट कर लेता हूँ, ठीक है। ये मेरा व्यू यहाँ से सेट हो गया, ये वाला, ठीक है। लाइट लगाने के लिए मैं टॉप पे जाता हूँ और एक आप डोम लाइट भी लगा सकते हो, मैं वीरे लाइट यहाँ पे मान लो यूज कर रहा हूँ, ये मैंने वीरे लाइट लगाई। फ्रंट में जाता हूँ, वीरे लाइट को थोड़ा ऊपर कर देता हूँ। प्रॉपर्टी पे जाके वीरे लाइट को मैं ऑप्शन में जाके इसको इनविजिबल कर देता हूँ, और अगर मेरे को लगे कि इसकी इंटेंसिटी कम है तो मैं उसको भी बढ़ा दूंगा टाइमली। सी प्रेस करूंगा, ये मेरा रेंडर व्यू पोर्ट आ गया, और इसको यहां से अगर मैं रेंडर करूं तो आप देखोगे ये आपका इंटरेक्टिव रेंडर यहां से स्टार्ट हो गया। इंटेंसिटी अगर मेरे को लाइट की कम लग रही है तो लाइट की इंटेंसिटी मैं यहाँ से 40 कर देता हूं या फिर 50 कर देता हूं, क्योंकि बड़ा ऑब्जेक्ट है।
तो इस तरीके से आपका एक रेंडर आएगा और आपको भी क्लियर है कि हाँ इसी तरीके से एक रेंडर आने वाला है अगर आप ऐसे बनाते हो तो। अब अगर आप इस रेंडर को ध्यान से देखोगे, नॉर्मल रेंडर को जूम करोगे तो आपको ये नॉइस दिख रही है। जितना ज्यादा जूम करोगे नॉइस वो पिक्सल में कन्वर्ट हो जाएगी। तो देखो कितनी सारी नॉइस है आपके ऑब्जेक्ट के अंदर। जब आप एक पूरा रेंडर करते हो, पूरा सीन का रेंडर करते हो, तो बहुत सारी नॉइस होती है और जिसको हटाने में पसीने छूट जाते हैं। इसको हटाने के लिए हम क्या-क्या करते हैं, हम रेंडर सेटअप पे जाते हैं, नॉर्मली जो हम यूज करते हैं रेंडर सेटअप में जाके वीरे पे जाके हम यहाँ से बकेट हटा के प्रोग्रेसिव करते हैं, हम मैक्सिमम सब डिवीजन को बढ़ा देते हैं, ठीक है। कलर मैपिंग में जाके एक्सपोनेंशियल इसको हम एडवांस करते हैं, जैसे डिफॉल्ट है हम इसको एडवांस में यूज करते हैं, ठीक है। और क्या-क्या करते हैं वो बताता हूं। <clears throat> तो नॉइस थ्रेशोल्ड की वैल्यू को कम कर देते हैं, ठीक है। जितनी कम होगी उतना ही आपका नॉइस कम आएगा। जीआई पे जाके लाइट कैच की प्रॉपर्टी को, सब डिवीजन को हम बढ़ा देते हैं, सैंपल साइज को हम कर देते हैं। बहुत सारी चीजें हैं जो हम एक्चुअल में यूज करते हैं, ठीक है। उसके बाद भी शायद हमें वो रिजल्ट नहीं मिल पाता जो रिजल्ट एक्चुअल में मुझे चाहिए होता है। तो अभी मैं इनको कुछ नहीं छेड़ रहा हूं, मैंने कोई सेटिंग नहीं छेड़ी, एज इट इज सेटिंग है, कुछ नहीं मैंने किया। मैं सिर्फ एक काम करूंगा, मैं रेंडर एलिमेंट में जाता हूं, ऐड करता हूं, यहाँ पे एक आपको मिलेगा VRay Denoiser, सिर्फ ये ऐड कर दो, ओके। और ऐड करने के बाद इसे अनेबल कर दो, ठीक है। अनेबल करने के बाद अब क्या होगा, अगर अब आप मान लो आपने रेंडर किया और ये रेंडर देखो, अगर मैं दिखाऊं यहाँ पे रेंडर को आप स्टॉप करते हो तो ये रेंडर यहाँ पे सेव हो गया, ठीक है। एक आपका ये रेंडर हो गया, कंपेयर करने के लिए बेस्ट रहेगा यहाँ पे। अब मैं क्या करता हूँ, डी नॉइजर मान लो मैंने लगाया, अब मैं इसको दोबारा से रेंडर करता हूँ। अब दोबारा से अब ये रेंडर हो रहा है, देखो इंटरेक्टिव रेंडर ही कर रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसमें मैं डी नॉइजर को ऑन करता हूँ, ये मेरा डी नॉइजर ऑन हो गया, ठीक है। अब ये रेंडर होने में मैं इसको स्टॉप कर देता हूँ। अब मेरे पास दो रेंडर है। अब मैं इसको जूम करके देखता हूँ तो आपको कहीं पे भी नॉइस नहीं नजर आएगी। अगर कंपेयर करके दिखाऊं तो मैं यहां से ए पे रख लेता हूं मैं नॉइस वाला और बी पे रख देता हूं विदाउट नॉइस। अब मैं अगर जूम करके दिखाऊं तो आप इधर वाली इमेज और इधर वाली इमेज में डिफरेंस देख सकते हो। यहाँ पे देखो कितनी सारी नॉइस है, बट इस वाले फेस पे कोई नॉइस नहीं आपको दिखेगी। देखो कितनी नॉइस है, कोई नॉइस नहीं है। एक डी नॉइजर की हेल्प से सारी नॉइस हट गई और आपका रेंडर पहले की जैसा आप चाहते हो वैसा हो गया। देखो कितनी नॉइस के साथ अगर आप इसको देखोगे, यहाँ पे कितनी नॉइस आ रही है, यहाँ पे कोई नॉइस नहीं है। आपकी इमेज बिल्कुल नीट एंड क्लियर हो जाएगी सिंपल एक डी नॉइजर को ऑन करने से, ठीक है। सिर्फ ये करना है और बाकी की कोई प्रॉब्लम नहीं है।
इतने से चीज को यूज करना है। ओपेसिटी है जैसे डीनोइजर की है उसको आप कम ज्यादा कर सकते हो, ठीक है, वो इंटरेक्टिव रेंडर में वहां से चेंज होती रहेगी, ठीक है। आपको हंड्रेड परसेंट ही ओपेसिटी करनी है, फिर आप अपने रेंडर को कंपेयर कर सकते हो, तो आप देखोगे कि आपके उसमें नॉइस नहीं है, ठीक है। तो ये थी छोटी सी ट्रिक जो आप नॉइस हटा सकते हो। बेस्ट तरीका है, आप अपने रेंडर में यूज करो, एक ही बार यूज करनी है, सभी रेंडर आपके बड़े क्लीन आएंगे। तो थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, वंदे मातरम।